और ये बस सामने ही है कपिल धारा और ये है कपिल धारा परवतों के गोध पर ही बसा हुआ है ये आरे वाह क्या द्रिश है देखिए ये है कपिल धारा ये उपर से जलधारा नीचे की तरफ गीर रहा है और गिरते गिरते जो है पानी की छोटी-छोटी बूंदे ऊपर के और भी अपने आप उठ रहे हैं और हमारे चेहरे पर भी थोड़ी-थोड़ी इसकी छीटे लग रही है अब हम लोग का प्रोग्राम मनना है यहां से नीचे दूद धारा 130 सीड़ी साइद नीचे की और पहले जाना है फिर उसका फिर उपर चड़ना है तो अब चलते हैं दूद धारा अभी थोड़े दिर पहले यह लोग सब जाने से इनकार कर रहे थे लिकिन जब अपन लोग यहां पर आए ही हैं तो क्यों इधने के लिए अपने आपको फोड़ेंगे और यह सब पैदल चलना तो हमारे शाहिर को कहीं ने कहीं सब बेनिफिट ही देगा उजश्ट कपिल धारा के साइड से ही यह दूद धारा का रस्ता है ना साड़ो जी यह साड़ो जी ऐसे जागा में देखे तो जी नीबू का पानी जो मिल रहा है भगवान का सामरीद से कम नी दिख रहा है ना कब नहीं हाते समय देख लेंगे ऊ возмож दूद्धारा पहुंचने वाले हैं लेकिना पर सेब्सने से पहले क्या क्या कि मिल गया तो कहीं पर नीबु पादि पाईल और करकर आई है नीबु पादि लाए उद्योब है तो जाद आ टा कि की ऐसे जगह में आए श्रस्ट को रहा हुए ठीक रहती है गलत हो जाता है यह ऐसे जगह में जो शांती महसूस होती है ना वह दुनिया के किसी फाइविस्टार होते है और नहीं है कोई मतलग की नहीं आचरण गया हार्ते हम लेकिन पारिवारिक जीवन में फंद गया है ना बाबा इस वजह से ऐसा आनंद जो है नहीं भोग पा रहे हैं यह आनंदी होना जोड़ी है सही बात साधू आदमी लोगा साधू लोक्त जमता है जी सागर से अप लोग सागर से आ रहे हैं पैदल समु और अब हम लोग पहुचने वाले हैं दूद धारा और यह है दूद धारा आप लोग की देख लीजिए और यहां के जश्ट साइड में ही यह एक गुफा जैसा है देखिए पत्थरों का और अंदर कोई मंदिर भी है वासा जी का तपव में इस्थालिया ही है गीला है यहा यह देखिए मा निर्वदे दूद धारा का अनन्द ले रहे है आप यह है दूद धारा पापा पापा धोल बाजे रे धोल बाजे साढ़ू जी माहौल में जोर से नाचे आए साढ़ू जी एनरजी तो पड़ किस गासाढ़ू तोर वीडियो में आना है तो भाई बोल रहा है कि मेरे को वीडियो में आना है तो यूट्यूब का चैनल है तुम्हारा अगन नहार्ते हुए जितेंद्रु कुमारे गर्वाल सब्सक्राइब तो अब वाक्सी हम लोग पहुंच चुके हैं हमारे शिकंजी सेंडर में हर में रहना ऐसा लगता है शरीर काम करेगा कि नहीं करेगा लेकिन अब यहां आए हैं और जो घूंपी रहें तो लग रहा है कि नहीं हमारे में स्टेमना बचा हुआ है सब्सक्राइब करेंगे और जब शरीर काम करना चालू करेगा ना तो आटोमेटिक जो है उर्जा करता है शरीर और आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो अपने यह बार ऐसे जगह पर जाके देखिए देखेगा आप लोग जरूर सक जाएंगे क्योंकि शरीर अपने आपको हर प्रकार के जगहों में डाल लेता है और हर चीजों के लिए इस टेमना क्या आउशकता होती है आप लोगों को पता है इस टेमना बिना जीवन अधूरा है त तो हम लोग फिर से पहुच चुके हैं अमरकंटक में और अब एक्चुली क्या है कि गुर्ध्वारा से हम लोग आज निकल के सोचे कि आज अलग जगह रूपते हैं तो यह होटल आतिफ्यम में यहाँ पर आज हम लोग विज़्राम कर रहे हैं यहाँ पर हमने रूम ले लिया है दोठो अब चलते हैं यहाँ से पहले खाना खा लेते हैं उसके बाद दूर्गा थारा हम लोगों को जाना है फिर चलेंगे जैन मंदिर अब यहाँ दूर्गा थारा का रस्ता अमर गंटक से मुष्किल से दो-तीन किलमेटर बाद ही यह मोड़ है इस मोड़ के बाद फिर एक मोड़ है जैन मंदिर भी आज़े इसी रूट पर आगे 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 जाके रस्ते खराब हैं तो एक तम धंगोर जंगल है वास्तों मे यह और अभी हम लोग जिस जगह पर जा रहे हैं दुर्गा धारा वह वास्तों में थोड़ा सा रस्ता होगेरा खतरनाक है और जंगल भी यह खतरनाक है यहां पालों का चीतों का हरकिसी का डर है और मैं आप लोगों को सच बता रहा हूं आप लोग जब ही अमर कंटक आएं तो बस पहुंच गया हम लोग दुर्गा धारा देखें कितना बहतरीन सीनिरी मा दुर्गा का सिहासन जैसा ही दिख रहा है और यह दुर्गा धारा की खुपसूरती आप लोग स्वेम देख रही है अपने नजरों से अरे इधर देखो मैं से फोटो आ रही है ताडू जी भी यहां से बैठे बैठे वहां का फोटो ले रहे है और जब हम लोग पहाड़ों के बीच बैठते हैं ऐसे घंगोर जगह में बैठते हैं तो अगर दिन भी होता है तो शाम जैसा लगता है अरे वाह यह है जन्नतानंद जय मदरंगवली जय हो स्वर्गानंद आप लोग देखिए इसे बोलते हैं लाइफ पहले दर्शन कर लेते हैं उसका प्रसाद ग्रहन करेंगे हम लोग जय मातादी शंभू मेरा भोला है खंदारी करेंदी की सवारी शंभू ना थरे और संकर ना थरे हम लोग पूरा भाव भूर हो चुके हैं इतार ना प्रसाद करेंगें असीन प्राक्तर रहें कि यह जगह पर रहें क्यों सब्कुल जी हम लोग लीन हो गया है आप लोग भी कप इस जगह पे आगे देखिए कसम से बोल रहा हूं आप लोग भी लीन ना हो जाया तो हमारा ना मुदल दीजेगा जै बोले बाबा की जै पहाड़ी वाले मैया की जै पचरंग बने जमाने में कहा तूटी हुई तस्वीर बनती है तेरे दरबार में पिगडी हुई तकदीर बनती है लब पे तूँ आए आखों में आखों दिल में उमिली दे पर छोली खाली सिर्टी बाले कितना च्छकरम किये रता है जो यहां पर रहने के लिए मिलता है और गरीबी उसको नहीं बोलते है बाबा गरीबी उसको बोलते है रियल में जिनके पास सब चीज रहते हुए भी जो आदमी कुछ न कर पाए न वो सबसे बड़ा गरीब है मेरा मन में तो ऐसा लग रहा है बाबा अम भी दसमास साल में महम ममता छोड़ेंगे और आफिलों के जैसे आएंगे और शुकून का आनंद लेंगे अच्छाए बाबा अच्छाए बाबा लोग लापना जीवनी देखे न हम लोग अपना जीवनी एक्दम खथम लग रहा है निम्भू डाल रहा है देखो ऐसा जीवन जीने का मेरे कोई परम इच्छा है सब्सक्षा खेंगे शब्सक्राइबत करेंगे देखर दो एखर एक जीवनी चाहिए परम इच्छा था बाबा अब ऑर यह ए वहां है इस वी लाल चाह बाबाजी के हाट का अब पता नहीं हो चाहिए हाहा है अजय को इस तो बाबाजी से मैं एक दिन यहाँ रुकने का रिक्वेस्ट किया तो बोला आप लोगों को देखकर एक दिन नहीं आप लोग हमेशा के लिए यहाँ पर शिफ्ट हो जाएए ऐसा वाबाजी का जो है मानना है वारे लिए तो हमारी लिए परम्सुभा कि बात है और एक साधू जैसे प्रवृत्ति वाले इंसान को एक असली साधू ही जानता है। तो ढमारे साथ ही हो रहा है। पर बाबा जी के हाथ के परसाद है पर बहुत परवानंद बाफ तो आपके शरणों में आकर अलोग वो इतना मज़ा कहीं नहीं आए दिल बाग बाग हो गया एक दम मैं अंदर से भावी भूर हो चुछ तो फटाल नहीं है बाबा फिर निकलते हैं बाबा बंबं भोले केलास्पती हरहर नर्मदे जाने के मन ही कर रहा है आपको भी अम्डे गरिया अब भूआरे थाखुर को आपी समझाने का मन निक रहा है जे जगदी जगदी सहरे तो भी हम लोग आनन्द देखकर थोड़ा सा इधर चीड़ापन भी हो गया क्योंकि मैं गल्दी से बोल दिया कि हम लोग दो जन को आना था साड़ो जी के साथ विज़ेशेशा पो का मीडिम बताना पाद है हसाता है यही इसलाता है जिवाना है हाह हम लोग जैन मंदिर यह विराड जैन मंदिर देखिए हर जगह को इतने फिनिशिंग के साथ यहां पर बना रहे हैं कि कहीं पर भी कमी खोचपाना साइध असंभव है मुश्किल है मधुमक्की का चत्ता बहुत है कुछ ऐसा है देखिए मंदिर अश्ट धातू से बना हुआ यह मूर्ती श्री बुद्ध जी का गौतम बुद्ध का अधिने बड़े बड़े दर्वाजे देखिया आप लोग वाँ अपरे कम से कम 15 फीट से कम हाइट नहीं होगा इस दर्वाजे का और यह मशीन लगे हुए कर दो है पत्थरों को जो है ऊपर चढ़ाने के लिए और काम अभी रणिंग पर ही है चल रहे काम तो यह है अमरकंटक का जैन मंदीर आप लोगों ने देखा कितना भव्य है और जितना ज़्यादा भव्य है उत्मा ही ज्यादा है इस भव्यता को बनाने के लिए लोगों का और कारिगरों का इस पर महनत लगा है अब यहां से चलते हैं हम लोग अपने अगले गंतव विक्योर और यहां जैन मंदी के पास ही बाहर निकलते हुए हम लोग हो गया है शाम इस जगह का नाम है स्री अंत्र मंदीर शाम हो जाने की वज़ासे मंदीर आप लोगों को इस पश्ट दिखाए नहीं देगा बहुत मस्द पीशे तरब भी एक मूर्ती है मतलब चारों दिशाओं में चहरा बना हुआ है मूर्तियां बनी हुई है और देखते ही देखते शाम होने लग गया है अंधेरा होने लग गया है अगले वीडियो में जय बज़ाएं